Hello everyone, welcome to my cooking lunch blog. आज के इस एपिसोड में आज मैंने बनाया है Super Tasty नाश्ता, यानी कि snacks, जिसको लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत पसंद आता है। सबसे पहले मैंने ले ली है बड़ी सी कढ़ाई गहरे तले वाली और इसमें डाल दिया है तेल। मैं यहाँ पर रिफाइंड तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि जो चीज़ें मैं फ्राई करती हूँ वो रिफाइंड तेल में ही फ्राई करती हूँ। और नॉर्मली मैं घर में तड़का लगाने के लिए या फिर खाने के लिए या फिर पराठे बनाने के लिए इस्तेमाल करती हूँ ऑलिव ऑयल और मस्टर्ड ऑयल का। मूंगफली को हमें डाल देना है एक छन्नी में और छन्नी को रख देना है तेल वाली कढ़ाई के अंदर। और अब हम लगातार चलाते हुए मूंगफली को हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। मैंने यहाँ पर ये ट्रिक का इस्तेमाल किया है जिसकी मदद से मूंगफली आसानी से तेल से बाहर निकल आती है। आप चाहें तो डायरेक्ट तेल में डालकर भी इनको तल सकते हैं। मूंगफली हमारी तल गई है, बीच से फट गई है। ये इसका शाइन होता है तलने का कि ये बीच से फट जाती है, कलर भी चेंज हो जाता है। तो बस इसको निकाल कर मैं साइड में एक बर्तन में रख देती हूँ। अब यहाँ पर ये जो गरम तेल है, इस गरम तेल में डालेंगे हम पोहा। तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ आधा किलो पोहे का। ये जो पोहा है रेगुलर मैं पोहा बनाती हूँ वही मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। और गरम गरम तेल में पोहे को डालकर फटाफट से फ्राई कर लेना है। फ्राई होने के बाद इसको मैं एक परात में निकालूंगी जिसमें मैंने टिश्यू पेपर लगा के रखा था। टिश्यू पेपर लगाने से जो भी तेल होगा पोहे में वो टिश्यू पेपर पे आ जाएगा। सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके सारे पोहे को तल के हमें एक साथ रख लेना है। पोहा तलने के बाद तेल अभी गर्म है तो इसी गर्म तेल में थोड़े से करी पत्ता और थोड़ी सी हरी मिर्च भी तल लेते हैं। अगर आपको हरी मिर्च नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं, पर हरी मिर्च से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है namkeen का। मिर्च और करी पत्ता हमारे तल गए हैं तो इनको निकाल कर मैं मूंगफली के साथ ही रख देती हूँ। और अब मैं क्या करूँगी, सारी चीज़ों को ठंडा कर लूँगी। हमारी सारी चीज़ें ठंडी हो गई हैं तो जो करी पत्ता हमने तला था ना, उसको हमें ऐसे हाथों से क्रश कर लेना है। करी पत्ता अच्छे से तल जाता है ना तो बहुत आसानी से ये क्रश हो जाता है। करी पत्ता क्रश होने के बाद इसमें डाल देंगे अपना पोहा। और साथ ही साथ मैं यहाँ पर एक खट्टा मीठा namkeen इस्तेमाल कर रही हूँ, वो डाला है मैंने। और डाला है एक चम्मच भर के चाट मसाला। अभी हम क्या करेंगे, पहले सारी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डालेंगे। मैंने थोड़ा सा इसको टेस्ट कर लिया, नमक मुझे कम लगा तो मैंने यहाँ पर इसमें आधा चम्मच नमक और डाल दिया है। आपस में अच्छे से मिला लिया है। मिलाने के बाद ये डाल दी है मैंने दो चम्मच पिसी हुई चीनी। सारी चीज़ों को फिर से हम अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये जो namkeen है हल्का सा खट्टा हल्का सा मीठा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने चीनी का इस्तेमाल किया है। तो बस अब मैं इसको भर के रख देती हूँ एक कंटेनर में। थोड़ा सा namkeen मैं छोटे वाले कंटेनर में भर के रख रही हूँ, ये मैं बाहर ही रख दूँगी जिससे बच्चे इजीली खा पाएँ, और बाकी namkeen मैं बड़े कंटेनर में रख दूँगी। आइडिया कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताना। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।